21 March को रेलवे माल्दा डेलफन के रास्ते एक और नई ट्रेन का संचलन सुरू करेगी और इस लिस्ट के साथ साथ इसे ट्रेन के टाइम टेबल्स की भी बात करेंगे इसे वीडियो में तो चलिए सुरू करते हैं आज का या लेटेस्ट वीडियो ब्डेट भारतिय डेलवे के तरफ से ट्रेन नमबर 09013 के साथ माल्दा टाउन के लिए उधना डेलवे स्टेशन से एक नई ट्रेन का संचलन सुरू होने जा रहा है इस ट्रेन का संचलन 21 मार्च यानि की गुरूवार से सुरू हो जाएगा यह ट्रेन उधना डेलवे स्टेशन से 9 बच कर 50 मिनट पर प्रस्थान कड़ेगी जो कि माल्दा टाउन यह ट्रेन 10 वजे मध्यरात्त्री सुक्रवार को पहुँचेगी ऐसे में इस ट्रेन का दूसरे दिशाम में भी डेलवे संचालन कड़ाएगी माल्दा टाउन रेलवे स्टेशन से यह ट्रेन ट्रेन नंबर 09-on14 के साथ ऊधना रेलवे स्टेशन के मध्य स्पेशल ट्रेन बनकड माल्दा टाउन से सुभा 9 बच कर 5 मिनट पर यह ट्रेन परतेक सनिवार को रवाना की जाएगी 23 मार्च को इस ट्रेन का संचलन दूसरे दिसा में रेलवे कड़ाईगी जहां पर कि उधना रेलवे स्टेशन ये ट्रेन दूसरे दिन मधिरात्री 12 बजे अपना गंता भी पहुंच जाएगी खास बात या होगी कि इस ट्रेन से यातरा करने वाले यात्रीयों को स्लिपर के साथ साथ जैनरल सेकेंड क्लास के कोच का सुभधा मिलेगा इस ट्रेन में एसी के कोच नहीं दिये गए हैं चुकि या एक स्पेशल ट्रेन है तो ऐसे में पैसंदरों के डिमांड के चलते इस ट्रेन को डेलवे मध्यमवर्ग के लिए चलाने का फैसला किया है इसके लावे ट्रेन के रूट और स्टोपेज के डिटेल्स की बात करे तो ये ट्रेन मालदा टाउन और उध्रा डेलवे स्टेशन के मध्ये चार ट्रीप चलाई जाएगी जिसमें की पहला रेलवे स्टेशन फड़का रेलवे स्टेशन पर माल्दा टाउन से खुलने के बाद ये ट्रेन रुखेगी जिसके बाद ये ट्रेन बढ़ावा, साहिब गंज, कहल गाउं, भागलपूर, सुल्टांज गंज, जमालपूर, आभाईपूर, कियूल मुकामा, बक्तियारपूर, पतना आडा बक्सर के रास्ते पंडिट जिंद्यालो, पाध्या जंसन, पडियागराज चवकी, सतना कटनी, जबलपूर, इटारसी, खंडवा, भुसावल, जैसे तमाम रेलवे स्टेशनों पर भी स्टॉपेज रहेगा दोनों ही जिसाओं में रेलवे से ट्रेन का संचलन सुरू करने जा रही है 21 मार्च से, तो ऐसे में 21 मार्च से सफ़ड करने के लिए इस ट्रेन का सुबिदा उठाएं, जिसकी बुकिंग भी चालू हो चुकी है इस वीडियो को सेर करें, साथ ही नए ट्रेनों को लेटेस्ट अब्डेट के लिए अमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब